दोस्तों अगर आप लोग IDFC First Bank के कश्मर हो तो आप सभी लोग के लिए एक बड़ी बड़ी गूट निउज है IDFC First Bank ने कोरोना वायरस महमारी से ग्रसित अपने सभी ग्रापों के लिए एक खास स्कीम की शुरुआत कर दी है जिसका नाम है घर घर रासन योजना स्कीम इस योजना के तयार IDFC First Bank अपने उन सभी ग्रापों जिनकी आए यानि की इंकम पचास जार रुपए से कम की है उनके घर पे रासन पहुचाने का काम करेगी वो भी बिलकुल फ्री में तो आज ये वीडियो में हम आप लोग को IDFC First Bank के द्वारा शुरूग होने वाले घर घर रासन योजना के बारे में पूरा डेटेल में जनकारी देने वाले है तो आप लोग वीडियो प्लीज इसकिप बिलकुल भी ना करना IDFC First Bank की तरफ से बहुत ही अच्छा इनिसियाटिव लिया गया जिसकी हम सभी लोग के जितनी तारीख करना चाहिए उतनी कम है वैसे IDFC First Bank की ने ये काम तो सभी बैंकों, सभी संस्थाओं, सभी कंपनीओं को करना चाहिए इसका थे हम लोगों को भी अपने आसपलोस के अपने गाउं में, अपने मौले में ऐसे लोगों की मदद जरूर करनी चाहिए जो लोग भी करोना वारिस महामारी से गरसित हुए है दोस्तो आज की वीडियो हमें हम आप लोगो IDFC First Bank के दोहरा सुरू की जारे घरगर रासन युजना की पूरे डिटेल में जनकारी देने वाले है तो वीडियो आप लोग प्लीज एंड तक जरूर देखना तो नमस्कार दोस्तो मेरे नाम है प्रभीर और आप देखरे है हमारा यूटूब चैनल टेक्नो बैंकिंग तो आज दोस्तो बिना समय को आई वीडियो श्टार्ट करते हैं दोस्तो IDFC First Bank की तरफ से बहुत अच्छा इनिसियेटी लिया गया है उन सभी Employees के परिवारों के आर्थिक मदद के लिए एक स्कीम की शुरुआत की गई थी जिसका नाम है Employee COVID Care Scheme 2021 तो अब IDFC First Bank अपने ग्राफों की मदद के लिए भी इस स्कीम घरघर रासन यूजना की स्कीम की सुरुआत कर रहा है दोस्तों IDFC First Bank अट्वीट करके यह जनकारी दे दी है तो यहाँ पर आप लोग इस स्कीम पर देख सकते हो कि IDFC First Bank अट्वीट करके यह बोला कि घरघर रासन प्रोग्राम IDFC First Bank के द्वारा एक अनूठी पाल है जिसमें करबचारी इस मुश्किल दावर में जरूरत मन लोगों की मदद के लिए अपनी परसनल इंकम से कुछ युगदान करते हैं यानि कि यह जो स्कीम है इसमें जो फंड किया गया है जो पैसा आया है इस स्कीम के लिए उसमें IDFC First Bank के सभी इंप्लॉईयों ने ही दान दिया है तो यह बहुत यह अच्छा कदम है और इसके हमें कस्टमर हमें कस्टमर फर्स बैंक होने पर गर्व है और हम हर संबाव तरिके से मदद और साहता कर रहे हैं तो यह आप ट्विट देख सकते हो IDFC First Bank की दोस्तों इस स्कीम की सबसे बड़ी खास्कियत यह भी है कि इसमें जो पैसा लग रहा है वो IDFC First Bank की Employees का ही लग रहा है यानि कि Employee Funded Program है कहीं सरकार वगारत से कोई भी दान वगारत नहीं लिया जा रहा है एक है रूरल एरिया एक है अर्बन एरिया तो रूरल एरिया मिस गाम वाले इलाका तो उन सभी इलाकों को एक पैकेट यानि कि पुरा रासन का पैकेट दिया जाएगा जिसके अंदर 10 किलो चावल या फिर 10 किलो आटा हो सकता है दोनों में से एक रहेगा 10 किलो चावल या फिर 10 किलो आटा ये आपके उपर है कि आप लोग चावल प्रिफर करते हो या फिर आटा दोनों में से एक रहेगा 10 किलो चावल या फिर आटा दो किलो डाल लाएगा 1 किलो चीनी और 1 किलो नमक एक किलो चीनी और 1 किलो नमक इसक इसका थी मसाले का पांच पैकेट चाय और विस्कूट अनावस्थर चीजे भी सामिल रहेंगी तो यह हो गया गाउवाले इलाके में जहां पे यह पैकेट दिया जाएगा गाउवालों को इसका थी जो अर्बन एरिया है अर्बन एरिया में सबी ग्राकों को अठारा सो इस योजना की सुरुवात कर भी चुके हैं जिसमें महाराज, रदस्तान, हर्याडा में करीब 1000 से ज्यादा रासन किट बाटी जा चुकी है और जैसके मैंने आप लोग को बताएगे पूरी तरीके से यह जो योजना है इंप्लॉई-funded योजना है तो अगर आप लोग भी इ जिन किसी की सायता जरू करिये तो फ्रेंड्स आज की वीडियो बस इतना सा है अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आये तो वीडियो को आप लाइक और शेयर जरू कर देना अपने उन सभी कश्मस के लिए अपने उन सभी दोस्तों साथ जरू सेयर करना जिनका IDFC पर ये फ्रोची तरह ये जाए हिन्दु बंदे मातरा